इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय चार फिर उसने पीतल की एक वेदी बनाई, उसकी लंबाई और चवडाई बीस-पीस हाथ की और उचाई दस हाथ की थी, फिर उसने एक धाला हुआ होद बनवाया, जो छोर से छोर तक दस हाथ तक चवडा था, उसका आकार गोल और उसकी उचाई पांच हाथ की थी, और उसके चारो ओर का घेर तीस हाथ के नाप का था, और उसके तले उसके चारो ओर एक एक हाथ में दस-दस बैलो की प्रतिमाए बनी थी, जो होद को घेरी थी, जब वह धाला गया, तब ये बैल भी दो पांती करके धाले गया, और व तीन पूर्व की ओर मुह किये हुए थे और इनके उपर होद धरा था और उन सभों के पिछले अंग भीतरी भाग में पढ़ते थे और होदे की मोटाई चवा भर की थी और उसका मोडा कटोरे के मोडे की नाई सोचने के फूलों के काम से बना था और उसमें तीन हजार बत भर कर समाता था फिर उसने धोने के लिए दस होदी बनवा कर पाँच दहिनी और पाँच बाई और रखती उनमें होंबली की वस्तुए धोई जाती थी परन्तु याजिकों के धोने के लिए बड़ा होदा था फिर उसने सोने की दस दिवर्ट वीधी की अनुसार बनवाई और और उसने सोने के एक सव कटोरे बनवाया। फिर उसने याजकों के आंगन और बड़े आंगन को बनवाया। और इस अंगन में फाटक बनवा कर उनके किवाडों पर पीतल मढवाया। और उसने हौध को भवन की दहिनी और अर्थात पूर्व और दखिन के कोने की ओर रखवा दिया। और हुराम ने हंडों, फावडियों और कटोरों को बनवाया। और हुराम ने राजा सुलेमान के लिए परमिशर के भवन में जो काम करता था उसे निप्टा दिया। अर्थात दो खंबे और गोलों समेत वे कंगनिया जो खंबों के सीरो पर थी। और खंबों के सीरो पर के गोलों को ढापने के लिए जालियों की दोदो पांती और दोनों जालियों के लिए चार सो अनार और जो गोले खंबों के सीरो पर थे उनको ढापने वाली एक एक जाली के लिए अनारों की दोदो पांती बनाए। फिर उसने कुरसिया और कुरसियों पर की होदिया और उनक इसके बारह बैल बनवाए। फिर हुराम अभी ने हंडो, फावडियो, खाटो और इनके सब सामान को यहवा के भवन के लिए राजा सुलिमान की आग्या से जलकाय हुए पीतल के बनवाए। राजा ने उसको यरदन की तराई में अर्थात, सुकोत और सरेदा के बीच की चि बनवाए। यहां तक की पीतल के तौल का हिसाब न था। और सुलिमान ने परमिशर के भवन के सब पात्र सोनी की वेदी और वे मेज जिन पर भेट की रोटी रखी जाती थी। और दीपको समेत चोखे सोनी की दीवटे जो विधी के अनुसार भीतरी कोठरी के सामने चला क करती थी और सोने बरन नीरे सोने के फूल दीपक और चिम्टे और चोखे सोनी की कैचिया, कटोरे, धुपदान और कर्छे बनवाए। फिर भवन के द्वार और परमपवित्र स्थान के भीतरी किवाड और भवन अर्थात मंदिर के किवाड सोने के बने।